बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं भारतीय राजव्यवस्था की इस बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज में। आज साथियों हम जानकारी लेने वाले हैं संविधान सभा की संरचना। अब साथियों आशा करता हूं इससे पहले के वीडियो आपने देखे होंगे। अगर वीडियो नहीं देखे तो साथियों आप हमारी प्लेलिस्ट में जा कर के वीडियो ज़रूर देखें। और बाकी साथियों अगर उनमें से किसी भी वीडियो का अगर आप तक अब पीडीएफ नहीं पहुंचा तो साथियों आप उसका पीडीएफ डाउनलोड करें और रिवीजन जरूर करें। तो साथियों सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहता हूं जो कि Indian Polity से संबंधित है। आज का हमारा वीडियो जो है साथियों, सभी एग्जाम जो भारत में होते हैं उन सभी को मद्देनजर रखते हुए ये polity की श्रृंखला प्रारंभ की गई है ताकि आपका भारतीय संविधान से संबंधित कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। जो पीपीटी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो इसका पीडीएफ आपको रिवीजन के लिए मिल जाएगा प्रत्येक टॉपिक वाइज। तो साथियों भारतीय संविधान से संबंधित जो हम कौन-कौन सी पुस्तक आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है उसके लिए हमने क्या है, ये जितनी भी पुस्तक आप देख पा रहे हो इन सब का जो polity की वर्तमान समय की सबसे भरोसेमंद गाइड है उन सब का रिव्यू किया गया है साथियों। बाकी सब्जेक्ट भी मिलेगा आपको, ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स और उसके बाद में साइंस, मैथ, रीजनिंग सब। तो साथियों इन सब का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करें और प्लेलिस्ट के वीडियो देख करके आप बुक रिव्यू में से किसी भी पुस्तक का भी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। तो चलिए साथियों सबसे पहले हम जो शुरू करेंगे उससे पहले भारतीय संविधान, अगर आपने पहले तो आशा करता हूं ये वीडियो देखने से पहले आपने बहुत बार संविधान को पढ़ा होगा, समझा होगा। तो संविधान को पढ़ने के लिए हमें संविधान की समझ होनी जरूरी है और वो समझ आपको ये जो वीडियो श्रृंखला हमने प्रारंभ की है इसके अंदर हमने एनसीईआरटी प्लस एडवांस पुस्तक जिसमें एम लक्ष्मीकांत वगैरह भी शामिल है, डीडी बसु भी बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है वो भी शामिल है। तो ये सभी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगी। तो संविधान सभा की संरचना के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं साथियों। तो यहाँ पर है भारत के संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया, यानी भारत का संविधान जो बनाया गया है वो एक संविधान सभा के द्वारा बनाया गया है, जिसकी स्थापना कब की गई थी साथियों? कैबिनेट मिशन योजना, जो कि साथियों 1946 इसके तहत इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? संविधान सभा की। और संविधान सभा का मुख्य कार्य क्या था? भारत का संविधान बनाना।
अब साथियों यहाँ पर आप देखेंगे संविधान सभा के कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे, उनमें से दो सौ बानवे सदस्य जो थे वो थे साथियों आपके प्रांतों के प्रतिनिधि थे और उनमें से चार मुख्य आयुक्त प्रांत जो कि साथियों chief commissioner province Delhi, Ajmer, Meerut और कुर्ग बलूचिस्तान के प्रतिनिधि थे। और तिरानवे सदस्य यानी तिरानवे जो देशी रियासत थे उनके प्रतिनिधि इसमें शामिल थे। अब साथियों अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि जिस संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत कब हुआ था, तो 1946 में, और उसमें कुल कितने सदस्य थे, तो तीन सौ नवासी सदस्य थे। अलग अलग पूछ ले तो वहां पर आप कंफ्यूज हो सकते हो, वहां पर कहीं दो सौ बानवे की जगह दो सौ नब्बे दे दे या कुछ और संख्या दे दे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इनकी संख्या भी आपको याद रखना है। कैबिनेट मिशन भी एक अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है साथियों, इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैबिनेट मिशन कब बनाया गया था, तो 1946 में। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था साथियों, वो भी आप यहाँ पर देख पा रहे हो। अब साथियों इस प्रकार की जानकारी आपको जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है उसमें सबसे पहले है संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी साथियों। प्रथम बैठक हुई थी साथियों 9 दिसंबर 1946 को, और इस समय उस सभा में सबसे वरिष्ठ सदस्य कौन थे, वो थे साथियों डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और सच्चिदानंद सिन्हा को क्या कर दिया जाता है साथियों, उस समय अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। अभी तो वर्तमान में इस टाइप के क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, लेकिन आज से काफ़ी समय पहले एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते थे कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, स्थायी अध्यक्ष कौन थे, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले 9 दिसंबर को क्या है, ये सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बना देते हैं और दो दिन बाद में, ठीक दो दिन बाद यानी 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष तथा एस सी मुखर्जी को उपसभापति नियुक्त कर दिया। ये है साथियों आप यहाँ पर देख पा रहे हो S C Mukherjee, doctor Rajendra Prasad और ये सच्चिदानंद सिन्हा। आगे बढ़ते हैं तो साथियों बी एन राव को संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के पद पर नियुक्त किया गया। ये है आपके बी एन राव। अब साथियों यहाँ तक जितनी जानकारी आपको दी गई है, आप वीडियो देखने के बाद में हमारे पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन जरूर कीजिए, क्योंकि रिवीजन के बगैर कुछ भी संभव नहीं है सफलता प्राप्त करना। तो यहाँ पर साथियों देख लेते हैं हम, जब देश का बंटवारा हुआ तो बंटवारे के बाद क्या होता है साथियों, मुस्लिम लीग ने संविधान सभा से अपने सदस्यों को वापस बुला लिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, मुस्लिम लीग जो थी उसने क्या किया यहाँ पर साथियों, एक चाल चली कि भाई हमें तो अपना पाकिस्तान चाहिए अलग और हम संविधान सभा में शामिल नहीं होंगे। तो होता क्या है, उन्होंने जितने भी अपने सदस्य इसमें भेजे थे उन सबको वापस बुला लिया। इससे क्या होता है साथियों, संविधान सभा के सदस्यों की संख्या घट जाती है और तीन सौ नवासी से घट कर के दो सौ निन्यानवे रह गई। इनमें से साथियों दो सौ निन्यानवे में से क्या है, दो सौ उनतीस सदस्य जो थे प्रांतों के प्रतिनिधि थे और सत्तर जो थे वो देसी रियासतों का प्रतिनिधित्व या प्रतिनिधि थे। और उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा ने बाईस समितियों का गठन किया। यानी संविधान बनाने के लिए हमारी जो संविधान सभा थी उसने उस समय संविधान बनाने के लिए बाईस समितियों का निर्माण किया या गठन किया। और इन बाईस समितियों का अलग-अलग काम ये था कि भारत के संविधान को बनाया जाए। तो उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इनमें से बारह समितियां मूल मामलों से संबंधित थी, यानी बारह जो मूल मामले थे उनसे संबंधित थी और दस समितियां थी कार्य विधि से संबंधित जितने भी मामले थे उनसे संबंधित ये समितियां बनाई गई थी। अब साथियों चलते हैं थोड़ी और जानकारी आगे लेते हैं। यहाँ पर साथियों आप देखेंगे बाईस समितियों द्वारा प्रस्तुत जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट के आधार पर डॉक्टर भीमराव की भीमराव अंबेडकर साहब जो थे इनकी अध्यक्षता में एक सात सदस्यीय प्रारूप समिति जिसे ड्राफ्ट कमेटी कहते हैं उसने क्या किया, संविधान का एक प्रस्ताव तैयार किया। ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण समिति थी साथियों, प्रारूप समिति। संविधान का एक प्रस्ताव तैयार किया जिससे क्या होता है साथियों, जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में प्रकाशित कर दिया गया और जनता को इस प्रारूप पर विचार करने तथा संशोधन बताने के लिए आठ महीने का समय दिया। बहुत समय दिया, बोला भाई आठ महीने तक आप संविधान में किसी भी प्रकार का संशोधन चाहते हो, किसी भी प्रकार का बदलाव चाहते हो तो आप अपने विचार बेझिझक हमारे पास रखिए और हम इसमें क्या करेंगे, आपके विचारों को शामिल जरूर करेंगे अगर वो इस योग्य हों कि वो संविधान को प्रभावित कर सकें या संविधान को बनाने में वो महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सके, तब उनको शामिल करेंगे। आठ महीने वैसे बहुत समय होता है साथियों, आपको पता है। तो उसके बाद साथियों हम यहाँ पर देखते हैं कुल जो संशोधन आए थे ये आए थे आपके छिहत्तर सौ पैंतीस, यानी सात हजार छह सौ पैंतीस संशोधन संसद में पेश किए गए। सब ने अपने अपने चिट्ठी पानड़े वहां पर लिख के दे दिए, बोला भाई ये ये संशोधन होना चाहिए। लेकिन साथियों होता क्या है, जिनमें से चौबीस सौ तिहत्तर यानी दो हजार चार सौ तिहत्तर पर बहस हुई और उन्हें निपटाया गया। यानी ये ढाई हजार के समथिंग ऐसे मामले थे जिन पर बहस भी हुई, चर्चा भी हुई, यानी ये मेन मुद्दे की बात इन्हीं महत्वपूर्ण टॉपिक में थी, बाकी में थी नहीं, इसलिए इन्हीं पे सिर्फ बहस की गई। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे, थोड़ी सी नज़र इस साइड में भी डाल देते हैं, ये प्रारूप समिति जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, गठन कब हुआ था साथियों? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो ये इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है साथियों। संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करना इनका मुख्य उद्देश्य था, किसका? प्रारूप समिति का। और ये साथियों आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर चलते हैं साथियों, प्रारूप को, जो प्रारूप इन्होंने बनाया था, जनता, प्रेस तथा प्रांतीय सभाओं के साथ विचार विमर्श करने के बाद क्या किया जाता है साथियों, यहाँ पर अलग अलग सुझावों पर विचार करने के बाद संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आखिरकार अपना लिया किसको? संविधान को। यानी हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया। अब साथियों कमेंट करके बताइए लागू कब हुआ था, वो भी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी और जानकारी। और अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं कि अपना लिया, उसके बाद क्या होता है साथियों, इस संविधान सभा के अध्यक्ष जो कि थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने इस पर हस्ताक्षर कर दिए। ये है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने हस्ताक्षर कर दिए और इस प्रकार संविधान बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय लगा। इससे पहले साथियों मैंने एक वीडियो में कमेंट बॉक्स में पूछा था कि आप बताइए मुझे, भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, तो इसमें बनने में समय कितना लगा। तो साथियों आशा करता हूं अगर आपने वो वीडियो देखा है तो कमेंट किया होगा, और कमेंट किया है तो आपको पता भी होगा कि इसमें समय कितना लगा, तो वो जानकारी आपको यहाँ पर है। भले ही साथियों संविधान के ज़्यादातर भाग है जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, लेकिन नागरिकता, चुनाव, अस्थायी संसद और उसके साथ ही साथियों कुछ अन्य प्रावधान तत्काल अर्थात कब, जिस दिन हस्ताक्षर हुए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू हो गए थे। अब साथियों यहाँ पर आती है बात मुद्दे की, और आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान 26 जनवरी 1950 से पहले भारतीय संविधान में लागू थे। अब साथियों संविधान तो लागू हुआ है 26 जनवरी 1950 को संपूर्ण देश में, लेकिन इसके कुछ प्रावधान जिसमें नागरिकता है, चुनाव से संबंधित है, अस्थायी संसद है, इससे संबंधित पूरी जानकारी आपको मिलती रहेगी साथियों। लेकिन ये जो प्रावधान है इनका लागू होने का डेट 26 जनवरी 1950 न होकर के साथियों 26 नवंबर उन्नीस सौ है, यानी इस समय तक लागू हो चुके थे। तो इसका पीडीएफ आप दूसरे जो भाई बहन हैं उन तक भी ज़रूर डाउनलोड करके शेयर कर दीजिए। जिनके पास में हमारे वीडियो नहीं पहुंच रहे हैं उन तक आप स्टडी मटेरियल ज़रूर पहुंचा दीजिए। तो संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया। अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। सदस्यों को भी देख लेते हैं साथियों, ये एन गोपाला स्वामी अयंगर और के एम मुंशी थे साथियों, वी एल मित्र जो कि अस्वस्थ होने के कारण वो त्याग पत्र दे देते हैं और उनका स्थान भी लिया किसने साथियों, ये लिया था आपके एन माधव राव को नियुक्त किया गया उनके स्थान पर। डीपी खेतान को हुआ क्या साथियों, उनकी मृत्यु हो गई और उन्नीस सौ अड़चास में जैसे ही उनकी मृत्यु हुई 48 में, तो उनके स्थान पर क्या है साथियों, टी कृष्णमाचारी को सदस्य बना दिया गया। अब साथियों यहाँ पर देखते हैं प्रारूप समिति गठन कब हुआ था साथियों, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसका मुख्य कार्य क्या था, अगर एग्जाम में पूछे तो आपको बताना क्या है, भारत के संविधान को नियमित रूप से एक क्रमानुसार संकलन करना। उद्देश्य क्या था साथियों, वही उद्देश्य था कि संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करना। सदस्य कौन थे साथियों, सदस्य थे सात इसके, जिनको मैंने यहाँ पर भी बताया, यहाँ पर बता देता हूँ दोबारा से। अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, गोपाल स्वामी अयंगर और उसके बाद में साथियों अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर, के एम मुंशी, मोहम्मद सादुल्ला और उसके बाद में साथियों बी एल मित्र और एन, ये जो आप देख पा रहे हो इनके स्वास्थ्य के कुछ कारण थे, उस समय एन माधव राव ने जगह ले ली थी और डीपी खेतान की मृत्यु के बाद में साथियों यहाँ पर टी टी कृष्णमाचारी को जगह दे दी थी यहाँ पर। तो ये साथियों प्रारूप समिति से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अब हम जानकारी लेते हैं साथियों संविधान सभा के बारे में। स्थापना कब हुई साथियों, कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत संविधान सभा की स्थापना हुई। कुल सत्र कितने हुए थे साथियों, 11 सत्र हुए थे। प्रथम बैठक या प्रथम सत्र 9 से 23 दिसंबर 1946। ग्यारहवां सत्र जो कि साथियों क्या है, अंतिम सत्र था 14 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अब इसी दिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान लागू हो जाता है, यानी इसके कुछ भाग उस समय प्रभाव में आ जाते हैं। हस्ताक्षर हेतु बुलाई गई विशेष बैठकें 24 जनवरी 1950 को। तो साथियों ये जानकारी आपको आशा है कि अच्छी लगी होगी। अब साथियों कुछ कमियां जो संविधान सभा की कमियां हैं उनको देख लेते हैं।
वैसे तो साथियों क्या होता है कि इंसान गलतियों का पुतला होता है और कमी कुछ भी हो सकती है, लेकिन साथियों मेरे ख्याल से संविधान सभा की इसमें कोई कमियां नहीं रही थी, क्योंकि उन्होंने अपनी तरफ से संविधान जो बनाया है वो बेस्ट बनाया है। और अब साथियों जो कमियां रही थी उसमें सुधार भी समय समय पर किया गया है। संविधान सभा में बहुत कमियां थी। अब साथियों कमियां तो थी, लेकिन उस समय बनाने वाले भी तो वही थे। आज तो ठीक है, पढ़े लिखे बहुत सारे विद्वान ऐसे हैं जो उनमें कमियां ढूंढ रहे हैं, लेकिन उस समय के हिसाब से अगर देखा जाए तो शिक्षा का स्तर भारत का कैसा रहा होगा आपको पता है। लेकिन साथियों आज भी बड़े दुर्भाग्य की बात है कि भारत में बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पर जो पढ़ाई होनी चाहिए जिस लेवल में या जिस स्तर की, वो नहीं हो पा रही है। तो जिनको एक एक करके देख लेते हैं किनको जो कमियां थी। तो सदस्यों का निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर नहीं किया गया था। अगर सही से देखा जाए तो प्रतिनिधि संस्था नहीं थी। तो साथियों ये तो कोई कमी नहीं है। देखो जो सदस्य उसमें शामिल थे वो सदस्य अपने आप में उस लायक थे, इसलिए साथियों उनको वहाँ पर भूमिका मिली है। और बाकी तो अब कमियां निकालने वाले, दूसरा देखते हैं क्या निकाला कमी उसमें है साथियों, संविधान सभा का गठन ब्रिटिश संसद द्वारा पारित अधिनियम से हुआ था, इसलिए ये बात भी साफ हो जाती है कि ये प्रभुसत्ता संपन्न संस्था नहीं थी। यानी कहने वालों का ये भी कहना है कि ब्रिटिश संसद द्वारा गठित एक संविधान सभा थी और उसने संविधान बनाया तो वो ब्रिटिश ने जैसा उनको आदेश दिया वैसा बनाया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए ये भी क्या है, जो कमी दिखाई दे रही है वो भी खारिज हो जाती है। संविधान निर्माण में अधिक समय लगना। अब साथियों संविधान निर्माण में बोलते हैं कि समय बहुत ज़्यादा लगा। अब बहुत ज़्यादा लगा तो साथियों आप खुद सोचिए, दो ढाई साल मान लो लग भी गया, तीन साल लग गया, तो आप खुद सोचो अंग्रेजों ने कितने साल तक रूल किया। उन्होंने अपने हिसाब से जो जो परिस्थितियां आई उन परिस्थितियों को हैंडल करने के लिए उन्होंने भी कानून बनाए, नियम बनाए, और उस इतने लंबे सफ़र के बाद भारत का संविधान क्या इतने कम समय में बन सकता है? नंबर एक चीज। दूसरी बात, अगर बन भी गया तो क्या उस समय की जो जनता अंग्रेजों से उस प्रकार से शोषित थी तो क्या वो सभी उससे संतुष्ट हो पाएंगे? संतुष्ट तो कुछ लोग आज भी नहीं है, उसके लिए तो अब हम कुछ नहीं कर सकते। और कुछ जो ज़्यादा ही असंतुष्ट थे वो पाकिस्तान में चले गए हैं, तो यहाँ पर संविधान सभा ने जो समय अधिक लगाया वो भी एक महत्वपूर्ण मुद्दा रहा। संविधान सभा में वकीलों की संख्या अधिक थी, इसलिए साथियों वकीलों का स्वर्ग भी कहते हैं। इस कारण उनके द्वारा बनाए गए संविधान की कानूनी भाषा का प्रयोग कुछ ज़्यादा ही किया गया, यानी भारतीय संविधान की भाषा शैली थोड़ी सी जटिल जरूर रही, क्योंकि जो भी संविधान बना रहे थे उनमें ज़्यादातर वकील थे, यानी अच्छे पढ़े लिखे और कानूनी जानकार थे, तो उन्होंने अपनी जो भाषा थी उसी शैली में संविधान को बनाया। तो साथियों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर जरूर कीजिए और मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नए जोश नई उम्मीद के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।